जेन दोस्तो तो आज मैं आपको बताऊंगा कि अपने पंच ये फिस्ट को इस ट्रॉंग किस तरह से बनाये जाता है विदिन फाइव मिनिट्स तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो इस ट्रेणिंग को आप देखके कॉपी कीज़े पांच मिट काई एक्सराइजर सबसे पहले आपको करना है पंच वॉक पंच बना लीज़े पंच को जमेन में रखिए और इसी पोजिशन में आपको वॉक करना है पुछ अप्स के टाइम पे हाथ और पैरों में जितना गैब रहता है इसमें भी उतने ही गैब रखना है और इस बात का ध्यान रखिए कि आपके बॉडी का वेट आपके शोल्डर्स रिस्ट और निकल्स पर आना चाहिए उसके बाद ही पंच में पावर आता है अब दोस्तों आपको करना है स्ट्रेट पंच अपने नीज को बेंड कर दीजे और स्ट्रेट पंच करना स्टार्ट कीजे और इसे करते वक्त ध्यान रखिए कि आपका बैक एक दम स्ट्रेट रहे आपका पंच चेस्ट के लेवल पर और नोस के डिरेक्शन में जाना चाहिए पंच को सामने और वापिस पीछे कमर में ले जाते वक्त आपको अपने हाथों को अपने कलाईयों को ट्विस्ट करना है अब आपको करना है होल्ड सेम पुश अपस वाले पोजिशन में पंच बना लिजे पंच को जमीन में रखिए और इसी पोजिशन में एक मिनिट तक आपको होल्ड करना है इससे शोल्डर्स पर स्टॉंग होते हैं नकल्स और पंच में भी पावर आती है अब आपको करना है हुप पंच अपने पंच को स्ट्रेट निकालिए और सामने ले जाकर कर्फ कर दीजे और जिस डिरेक्शन में अपका पंच जा रहा है उसी डिरेक्शन में आपको अपने अपर बॉड़ी को भी लेके जाना है सामने निकालिए और पंच को ट्विस्ट कर दीजे और जहां पे अपका पंच जा रहा है अपने अपर बॉड़ी को भी लेके जाए उससे पंच में फोर्स, स्पीड और पावर आती है अब आपको करना है सिंगल हैंड होल्ड इससे पहले हम लोग जैसे दोनों हाथ नीचे रखके होल्ड कर रहे थे अब आपको सिर्फ एक ही हाथ रखना है जमीन में और पिछले वाले होल्ड से ज्यादा इसमें पैरों में गैप रहेगा जिससे बॉड़ी में भी बैलेंस आता है और पूरा फोर्स पूरे बॉड़ी का वेट एक सिंगल पंच में आता है अफ्टर 30 सेकंड्स आपको हैंड चेंज करना है दूसरे हाथ को जमीन में रखना है और 30-30 सेकंड का टाइम रखिए दोनों हाथ से होल्ड करने का तो यह था दोस्तों 5 मिनिट स्टिल टू मेक अ स्ट्रॉंग पंच अगर आप घर पे रहके माशाल आट्स की ट्रेनिंग करना चाहते हैं और 10 मंस के अंदर ब्लैक बैल का कोर्स पूरा करना चाहते हैं तो स्क्रीन पे आरे नंबर पर आज ही वाट्स अप करें इसके मंतली फीस सिर्फ 500 रुपीज होती है And yeah, that's it for today Thanks for watching